अस्सलाम वालेकुम everyone, hope you all are fine. Welcome to my channel. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ कि आपको किसी भी किस्म की ड्राइनेस हो, आपकी स्किन में रैशेज़ हो, आपके स्किन पे वो जो ड्राइनेस की वजह से दाने से निकल आते हैं वो हो, आपके फेस पे रिंकल्स बहुत तेज़ी से पड़ रहे हों, ट्रस्ट मी ये रिंकल्स के लिए भी बहुत अच्छा है। एक ऐसा टोटका मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, आपको जितनी भी ड्राइनेस होगी, आपको जो भी इश्यूज़ होंगे वो इससे सॉल्व आउट हो सकते हैं। सेकेंडली ये इतना लाइट है, ये सबके फेस पे इतना ज़्यादा सूट करता है कि आप टू इयर्स के बच्चे से लेके बड़े तक जितनी एज में भी आप यूज़ करना चाहते हो तो आप कर सकते हैं। सो ये आप लोग बच्चों पे भी अप्लाई कर सकते हैं जब रात को वो सो रहे हों। थर्डली अगर आप लोगों के हाथ बहुत ज़्यादा ड्राई हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा पानी में रखने की वजह से और बहुत ज़्यादा बर्तन वगैरह धोने की वजह से, या फिर आपके होंठ फट रहे हैं, तो ये उसके लिए भी बहुत अच्छा है। जब आप अपने फेस पे अप्लाई करेंगे इसको तो आप होंठों पे भी लगा सकते हैं, हाथों पे भी लगा सकते हैं, नेक पे, पाँव में, जहाँ पे भी आपने लगाना हो ये लगा सकते हैं। सो, इसके लिए आपको किन चीज़ों की ज़रूरत है मैं आपको वो बता देती हूँ। आपको चाहिए वैसलीन। वैसलीन जो भी मेडिकल स्टोर से भी मिल जाती है, मैं प्रेफर करती हूँ मेडिकल स्टोर से लेना, आप जहाँ से भी लेना चाहते हैं वहाँ से ले लीजिएगा। ये है वैसलीन। इसके अलावा मेरे पास है कोकोनट ऑयल, ये है आपके पास कद्दू का ऑयल, पंपकिन ऑयल मतलब आलमंड ऑयल, बादाम का तेल। ये मेरा ख़त्म होने वाला है, आप लोग देख सकते हैं। सो, अब मैं आपको बताऊंगी कि आपको आपने इसको बनाना कैसे है। इन सिर्फ चार चीज़ों के साथ आप एक बहुत ही परफेक्ट फार्मूला बना सकते हैं अपनी स्किन को अच्छा करने के लिए। प्लस अगर आपकी विंटर्स में जैसे बहुत ज़्यादा वेडिंग सीज़न चल रहा है और आपकी शादी होने वाली है, तो तब भी अपने फेस के मॉइस्चराइज़र को बिल्ड करने के लिए और उसको कंटिन्यू करने के लिए भी आप ये यूज़ कर सकते हैं रोज़ाना रात को। सो लेट्स मेक इट. सबसे पहले आप सारी की सारी वैसलीन को एक इस तरह के स्टील के बॉल में शिफ्ट कर देंगे। तो आप सारी वैसलीन निकालेंगे और उसको इसमें डाल देंगे। और करना क्या है, उसके बाद हमें इसको करना है गरम। गरम करने का तरीका भी मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले मैं पूरी वैसलीन लेके इसको इसमें डाल दूँगी। तो एक और चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये कि आपने अपने हाथ बहुत अच्छी तरह से ये बनाने से पहले धोने हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं आपके हाथ का यूज़ हो रहा होता है और कल को जब ये बन जाएगी आपने ये यूज़ करनी है अपनी फेस पे। तो इस तरह से जितने कम जर्म्स लगें, जितना कम बैक्टीरिया आपके हाथ का ये चीज़ों का जाए उतना बेहतर है। अगर आप चाहें तो आप ग्लव्स भी पहन सकते हैं। सो, मैंने एक फ्राई पैन में पानी ले लिया है, आप देख सकते हैं ये सिंपल वाटर है और मैं इसको चला रही हूँ।
ये मेरा चूल्हा हो गया ऑन। इसको चलाने के बाद मैं सिर्फ दो से तीन मिनट वेट करूँगी ताकि जो मेरा पानी है वो अच्छे से गर्म हो जाए। जब ये अच्छे से गर्म हो जाएगा तो मैं इसके ऊपर वैसलीन रख दूँगी। आप वैसलीन को डायरेक्ट माइक्रोवेव में या उस तरह से गर्म नहीं कर सकते। वैसलीन को गर्म करने का तरीका यही है कि आप पैन में पानी रखेंगे और जब वो बॉइलिंग सूरत में आ जाए तो आप उसके ऊपर ये अपनी वैसलीन रख देंगे। Just give me two to three minutes. तो टू टू थ्री मिनट्स हो चुके हैं और ये बॉयल हो रहे हैं। तो अब मैं क्या करूँगी कि ये वैसलीन जो है वो अपनी इसके ऊपर रख दूँगी। रखने के बाद अभी आपके सामने जो है ये बहुत अच्छे से बिल्कुल जो है पिघलना, बल्कि बल्कि स्टार्ट हो गई है पिघलना, आप देख सकते हैं ये अभी सारी पिघल जाएगी और बहुत अच्छी तरह, मतलब आप में इसमें मेहनत भी नहीं लगेगी आपकी और ये बहुत अच्छी तरह से पिघल भी जाएगी। अच्छे से मेल्ट हो गई है, आप लोग देख सकते हैं। इसके मेल्ट होने के बाद अब हम इसमें बाकी के ऑयल्स मिक्स करते हैं और मैं आपको बताती हूँ कि इसको लगाते कैसे हैं, ठीक है। अच्छा, अब ये जब अच्छे से मेल्ट हो गई है तो मैं आपको बताती हूँ इसमें आपने क्या डालना है। आपने डालना है वन टीस्पून, आप कोई भी टीस्पून ले सकते हैं, मेरे हाथ में ये था तो मैंने ये पकड़ लिया। One teaspoon almond oil. Almond oil हम सबको पता है ये स्किन के लिए कितना अच्छा होता है। अच्छा, हम पम्पकिन ऑयल क्यों डाल रहे हैं? हम इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि ये ठंडा होता है और जिन लोगों को एक्नी का इशू होता है वो ख़त्म हो सकता है। अच्छा, एक और चीज़, अगर आप लोग इसमें टी ट्री ऑयल के दो ड्रॉप्स डालना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं। अगर आपको एक्नी का मसला है और ड्राइनेस भी है साथ साथ में, तो वो जो गर्ल्स हैं वो भी कर सकती हैं। अच्छा, इसमें एक चम्मच मैं पम्पकिन का ऑयल डाल रही हूँ और ये है मेरा ओरिजिनल नारियल का तेल। ये ओरिजिनल होना बहुत ज़रूरी है। इसको मैं थोड़ा सा मेल्ट करके इसमें एक स्पून ऐड कर रही हूँ। ये मेरा ऑयल हो गया मेल्ट। अब इसमें मैं एक स्पून जो है इसको ऐड कर दूँगी। आप अगर आप अगर चाहें तो नारियल का जो तेल है वो थोड़ा सा और भी ऐड कर सकते हैं, बिकॉज़ नारियल का तेल भी जो होता है वो बहुत अच्छा होता है स्किन के लिए। तो मैंने टू स्पून ही डाल दिए हैं इसके। अब आप करेंगे इसको मिक्स, बिकॉज़ ये मेल्टेड है तो मिक्स भी बहुत अच्छे तरीके से हो जाएगा। आफ्टर मिक्सिंग, और जब ये थोड़ा सा बिल्कुल ठंडा हो जाए तो आपने इसको वापस इसी में डाल लेना है। सो मैं इसी में इसको वापस डाल रही हूँ, इसको वापस डाल रही हूँ इसी के अंदर, ठीक है। ये वैसलीन जो कि मैंने वापस इसी में डाल रही हूँ। ये इस तरह से जब ये मेल्ट हुई हुई है तो डालने में भी आसान होगी और यूज़ करने में भी। पाँच से दस मिनट में ये आपकी जो है वापस अपनी उसी शेप में आ जाएगी जिस शेप में थी।
ठीक है। ये जो एक्स्ट्रा है प्लीज़ उसी टाइम फेस पे लगा लें, ये प्लीज़ फिंगर्स के साथ मत डालें इस वजह से, ताकि कम से कम आपकी जो है इसमें बैक्टीरिया वगैरह लगे। अच्छा, अब देखते हैं इसको यूज़ करने का क्या तरीका है। अच्छा, तरीका ये इस्तेमाल ये है कि आपने रात में या दिन में, अगर आपकी बहुत ज़्यादा ड्राइनेस है आप इसको दिन में भी लगा लेते हैं, तो आपने जब अपना फेस वॉश करते हैं आप रात में अपना मेकअप वगैरह रिमूव करते हैं, आपका फेस बिल्कुल क्लीन होता है, तो तब आपने उस टाइम पे एक डैम्प फेस, जो थोड़ा सा गीला गीला फेस होता है, उसमें हल्के लेनी है, इसको थोड़ा सा लेना है और उसको अच्छे तरीके से अपने फेस पे मसाज करना है। मसाज करके आपने वो छोड़ देना है और आपने सो जाना है। आप इसको अपने लिप्स पे भी लगा सकते हैं, अपनी नेक पे लगा सकते हैं। और बच्चों को कैसे लगाना है, बच्चों को आपने ऐसे लगाना है जब वो लोग सो जाएंगे, क्योंकि जागते हुए बच्चे लोशंस या कोई भी चीज़ अप्लाई करना इतना पसंद नहीं करते। तो जब वो लोग सो जाएंगे, बच्चे के सोने के बाद आप उसके फेस पे और उसके लिप्स पे अच्छी तरह लगाएं। उनको मसाज की ज़रूरत नहीं है, आप मसाज अच्छी तरह से करके लगाएं। आप देखेंगे कुछ ही दिनों में, इवन मैं गारंटी देती हूँ कि इन ओनली फोर डेज़ आपका जो फेस है वो शाइन करने लग जाएगा, आपकी ड्राइनेस बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। आप फोर डेज़ के बाद मुझे बता सकते हैं और प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि ये आपको कितना फ़र्क पड़ा इससे। Thank you so much for watching my video. Please subscribe my channel. अल्लाह हाफिज़।